हेलो दोस्तों हमारी चैनल व्येस ओनलाइन टिप्स में आप सभी लोगों का एक बार फीर से बहुत-बहुत स्वागत है 34 प्री डिलेट का सेकेंड लिस्ट जो है जारी हो गया है तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ही इसकेंड लिस्ट पर आप अपना नाम कैसे चेक करेंगे अगर आपका सेलेक्शन हो गया है तो आपका सेलेक्शन कौन से कॉलेज पर हुआ है आप पूरी जनकारी प्राप्त कर सकते हैं इसके साथी दोस्तों सभी कॉलेज का कटप कितना गया हुआ है कितने नमबर वालों का सेलेक्शन हुआ है पूरी जनकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं डिलेट का मेरिट लिस्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्राउजर को उपन कर लेजिए सर्च बाल पर आकर आपको SCERT लिके सर्च करना है यहाँ पर देखेंगे तो साइट आजाएगी आपको इस साइट पर क्लिक करना होगा इसके बाद हमारे शामने वेब साइट है इस प्राकार से उपन हो जाएगी अब यहाँ पर निचा आएगे और B8 और DLEET All In Consulting का एक सेक्षन बना हुआ है तो आपको B8 या DLEET किसी भी एक link पर click कर देना होगा इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो B8 या DLEET All In Consulting है तो link लिका हुआ आता है यहाँ पर आपको दुबारा click करना होगा और इस प्रकास से देखेंगे तो आपके शामने कॉंसलिंग कराने का जो पेज है उपन हो जाएगा अब दोस्ते आप देख सकते हैं B.A.D.L.8 साथ ही B.A. और B.A.C.B.8 तीनों का आप जो है सेकर मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं दोस्ते आपको मेरिट लिस्ट चेक करने के यहाँ पर देख सकते हैं Click to login लिका हो आता है यहाँ पर आप क्लिक कर देजिए जैसी आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं एक नया पेज उपन हो जाएगा आप यहाँ पर इस पेस पर सबसे टॉप पर देखेंगे तो यहाँ पर जो है त्री लाइन है इस त्री लाइन पर आपको क्लिक करना है आप यहाँ पर देखेंगे तो बहुत सारा options यहाँ पर open होके आजाता है अब यहाँ पर लास्ट में देखेंगे तो Allotment List और Merit List लिखा हुआ आता है यहाँ पर आप क्लिक कर देजिए जैसे दोसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं Merit List चेक करने के यहाँ पर दो options दिये गए हैं आप अपने Registration Number को डाल कर Merit List चेक कर सकते हैं यहाँ से सभी College का Cut Up कितना गया हुआ है उसे भी आप असाने से चेक कर पाएंगे अब सबसे पहले आप अपना Registration Number डाल के चेक करने के यहाँ पर देखेंगे तो Search by Registration Number लिखा हुआ आता है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो नीचे Select Under Continually का हुआ आता है यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए कॉंसलिंग कराते समय जो आपको डेलेट की जो है Registration Number मिला होगा उस Registration Number को आप यहाँ पर डाल दीजिए इसके बाद Face पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं Second Face का Merit List है तो यहाँ पर Second पर आपको क्लिक करना होगा और नीचे Search के Option पर क्लिक कर दीजिए जैसे आप Search के Option पर क्लिक करेंगे आपके समय इस प्रकार से आपका पूरे डिटल सर्च होके आ जाता है तो दोस्तों आपका सेलेक्शन यहाँ पर हो गया है अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो इंस्टूट का नेम लिखा होगा वह आता है यानि कि आपको कौन स प्रिफरेंस पर हुआ है यहाँ पर आप पूरी जनकारी देख पहेंगे दोस्तों इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि आपका सेलेक्शन कौन से कॉलेज में हुआ है अगर इस प्रकार से आप जो है रजिस्टेशन नमबर डालके फिसको सेलेक्ट करके यहाँ पर दे लेते हैं कि कॉलेज वाइस कटप लिस्टे कैसे देखेंगे यानि कि आपने जो भी कॉलेज सेलेक्ट किया हुआ है उन सभी कॉलेज का कटप कितना गया हुआ है कितने नमबर वालों का सेलेक्शन हुआ है आप पूरी जनकारी प्राप्त कर सकते हैं इसके दुबार आपको कोशा का नाम पूछा जा रहा है दोस्तों यहां पर आप देखेंगे तो कोशा का नाम पूछा जा रहा है यहां पर क्लिक करके यहां पर आपको डिलेट सेलेक्ट कर लेना होगा इसके बाद यहां पर नीचे इंस्टिटूट लिखा हुआ वह आता है यहां पर क्लिक करेंगे तो सभी जितने भी डिलेट कॉलेज का नाम है सभी का नाम यहाँ पर आ जाएगा आपको जिस कॉलेज का जो लिष्ट देखना होगा उस कॉलेज को सिलेक्ट कर लेंगे जैसे कि हमें गवर्मेंट कॉलेज यहाँ पर जो है candidate का selection हुआ है, सभी की पूरी list आ जाती है, उससे पहले आप यहाँ पर देखेंगे, तो जिसका number ज़्यादा है, उस candidate का नाम यहाँ पर देख सकते हैं, general category में सामिल किया गया है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप general category की list पूरी देख सकते हैं, उसी प्रकार से नीचे आएंगे, तो जो है OBC category की यहाँ पर list देख सकते हैं, और उन सभी candidate का कितना number पर selection हुआ है, आप यहाँ पर देख पाएंगे, उसके बाद SC, ST का यहाँ पर आपको list देखने को मिल जाती है, यानि कि यहाँ पर category wise आप merit list चेक कर सकते हैं, अगर आपका नाम वहाँ पर नहीं है, लेकिन आपके जो है कम number वालों का नाम आगया है, तो उस condition में आप दावापत्ती कर सकते हैं, दावापत्ती कैसे करेंगे, इसके बारे में अलग से वीडियो में हमने पूरा detail बना दिया है, वीडियो के लिंक नीचे description पर दे देंगे, आप वीडियो देकर आप जो है अदावापत्ती का process करा सकते हैं, इस प्रकासे दोस्तों आप जितने भी college सेलेक्टिक की हुए हैं, सभी का college यहाँ पर cut-up list आप चेक कर लेजिए, चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं कि अगर आपका selection हो गया है, तो आपको कब तक admission लेना है, इसके साथ ही अगर आपका selection नहीं हुआ है, तो आपको second round की counseling कब करानी है, अब यहाँ पर schedule पर देखेंगे, तो पूरी जनकारी आपको देखने को मिल जाएगी, अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे, तो 26 सितंबर यानि आज आपका second list है जारी कर दिया गया है, आप इसमें देखेंगे तो आप जो 26 से लेकर 27 तक दावपत्ती का process भी करा सकते हैं, दावपत्ती हो जाने के बाद यहाँ पर देखेंगे, तो जो second की finalist है, यानि आपका allotment letter है, 30 तारीक को जारी कर दिया जाएगा, इसमें तो सबको अपने allotment letter accept और reject करने का option दिया जाएगा, अब आपको इस college में admission लेना है, तो accept करके आप 30 से लेकर 7 तारीक के बिच, अब जो है जहाँ भी आपको college allot हुआ होगा, उस college में जाकर आपको admission ले लेना है, इसके बाद जितने भी खाली सीट बच जाएंगे, उसकी जनकारी 8 यहाँ पर October को जारी कर दिया जाएगा, इस प्रकास से आप यहाँ पर पहले round की counseling है, यहाँ पर खत्मा हो जाएगी, अब इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे, तो 10 October से आपकी second round की counseling स्टार्ट हो जाएगी, आप second round की counseling में आप नया form भशकते हैं, आप अपने preference में भी change कर पाएगी,